यादव का राजकी सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया गया है दारोगा के बड़े बेटे हर्ष ने पता को मुखागनी दी अरर्या इस पे शहित के घर पहुंचे और उन्हें श्रद्धांचली अर्पित की है पुलिस प्रिशासन ने परिवार को पूरी मदद का आश्वासन रिया अंतिम संसकार में अस्थानी सांसर प्रदीप सिंग भी शामिल हुए और ब्यार सरकार पर जम कर निशाना साधार कर्तब की निश्ट थे सारे घर का कार्ज उनका बच्चा भी बिमार हो वाईब बिमार हो घर में किसी तरह फंक्चन हो सस्वराल में किसी तरह फंक्चन हो कोई मतलब नहीं उसको सिर्भून को डूटी पर आधियों के सक्ट सक्ट कारवाई की जाए किसी क्या खा सकते हैं बोली ही सकते हैं लेकिन परसासन भी लगी वी कलम को इस पीसा समस्तिपूर से लगा कि बहुत वह एक्शन लिये हुए हैं बड़ा ही हिर्दे विदारक और दुखदाई है यहां कल एक तरफ पूरे देश हम लोग आजादी के जस्त मना रहे थे और उसी बेख खबर आई कि लंद किसोर यादव जी जो हमारे दरोगा थे वह समस्तिपूर में मोहनपूर मोन का उपद अस्थापित थे और वह अपरादियों को पकड़ने गया और अपरादी ने तावर तोड़ गोली चला के इन पर हत्या किया यह खबर सुनकर के आज पूरे जीला में मरमाहत है और सरकार कितना संबेदन हीन है कि अभी तक सरकार के तरब से सरकार के मुखिया मानिय मुखमंत्री जी अभी तक संबेदना ब्यक्त नहीं किया है और अगली खबर आपको भूजपूर से बता दी जहां शहीद गौतम कुमार का पार्थव शरीर शाहपूर धाना शित्र के रंडाडी गाउं में पहुंचा गाउं में शब पहुंचते ही पूरा महौल गंगीन हो गया पूरे गाउं में अशोक की लहर दोड़ गई है शाहपूर के विदायक राहुल तिवारी समेत हजारु की संख्या में लोग वहाँ पर पहुंचे और भारत माता की जैकारी का नारा लगाया आपको बता दे कि दो दन पहले जार्खन की चायबास्ता में नकसली के साथ हुई मुडभिड में दो जवान शहीद हो गए थी जिसमें एक जवान एसाई अमित कुमार तिवारी जार्खन के पलामु के रहने वाले थी वहीं दूसरा जवान भोजपूर जिलाके श्राहपूर के रंडाडी गाउं के हैं जिनका नाम गौतम कुमार था अच्छी वह गया सब्सक्राइब जाने पर ब्यार विदान सबाके नीता प्रते पाक्ष विजें सिन्हानी नितीश सरकार पर हमला बोला है विजें सिन्हानी कडी टिपणी करते वे कहा कि ब्यार में अपराधियों ने गुंडा राज को साबित कर दिया है जिससे मुक्य मंत्री जन्ता राज कहते ही स्वतंता दिवस पर जहां पूरा देश अमरित काल उत्सब मना रहा था उस दिन ब्यार में गुंडों का उत्सब जल रहा था समस्तिपूर के अंदर जो घटना घटित हुआ है समस्तिपूर में उस दरोगे की हत्या बिहार के जंगल राज जिसको मुक्य मंत्री जन्ता राज कहते हैं ये गुंडा राज को साबित कर दिया सोतंता दिवस पर जहां भारत अमरित महोत्सव काल का ये पावन अबसर पर पूरा देश उत्सव मना रहा था बिहार में गुंडों का उत्सव चल रहा था जो देश की रख्चा समाज की रख्चा हमारे पुलीस के जबान कर रहे हैं वो डरे सा हमें उसकी हत्या कर देता है वही थाना देक्ष नंदिकिशूर की हत्या के बाद बीजेपी सांसद रवेशंकर प्रसाथ के बयान के बाद ग्रामन विकास मंतरी शवन कुमार ने पलेट वार किया है श्रवण कुमार ने का कि उन्हें कोई नोटस नहीं लेता रविशंकर प्रिसाप को उनकी पार्टी ने दूद में गरी मक्खी के तरह निकाल कर बार फिंग दिया है वहीं उन्होंने थाना ध्यक्ष की हत्या मामली के निंदा की है घटना बहुत दुखद है घटना की जितनी भी निंदा की जाए बहुत थोड़ा है लेकिन ऐसे घटनाओं पर सरकार की सक्ति है सरकार उन अपराधियों से सक्ति के साथ निप्टेगी और किसी भी किमत पर अपराधी नहीं बचे इसकी पूरी कोशिस की जाएगी अब रवी संकर जी को भारतिय जनता पार्टी में क्या भैलू है भारतिय जनता पार्टी में अगर भैलू होता है तो किंदर में मंतरी रहते अच्छे नेता है लेकिन उनको जैसे दूद में मक्खी पढ़ जाता है तो निकाल के फेक दिया जाता है तो जितने बिहार में सिनियाख लीडर है भाजपाक है, साब लीडर को और पंदर अगस्त के एहले सुबा पशूत तसकरों ने मोहनपुर ओपी के सेचो नंदकिशोर यादव को गोली मारकर उनकी हत्या कर दी थी हत्या की वारदाग दल सिंग सराय नुमंडल की शाबाजपुर गाउं के पास हुई थानेदार अपने पुलिस ट्रीम के साथ परशूत तसकर के घिलाव छापेमारी करने के लिए पहुंचे हुए थे सवाल खड़े करता है और अधिक जानकारी दे रहे समवा दाता मोकेश कमा समस्तिपूर के मोहनपूर ओपी के एस एचो नंदकिशोर यादव के पसु तसकरों के द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई थी जिसके 24 घंटे से अधिक का वक्त हो गया है लेकिन अब तक इस मामले में हत्यारे की गिरफतारी नहीं हो पाई है हलाकि इस मामले में समस्तिपूर पुलिस अधिक्षक के द्वारा ये बताया गया था कि नंदकिशोर यादव जिनकी हत्या हुई अपने करतबे पत पर सहीद हुए उनके द्वारा उस पसु तसकरों की पहले पहचान की गई थी जो नालंदा का गिरो था और उसके बाद लगातार उस पर कारवाई भी की जा रही थी और नंदकिशोर यादव जो सहीद हुए उनके द्वारा पसु तसकर के चंगुल से कई पसु को मुक्त भी कराया गया था उनके द्वारे गिरफतारी भी की गई थी और इस घटना के बाद समस्तिपूर पुलिस अधिक्षक के द्वारा एक टीम का गठन किया गया है जो अब उस पसु तसकर गीरों के सदस्यों की गिरफतारी पर काम कर रही है लेकिन अब तक कोई सफलता नहीं मिली है जिसको लेकर कई तरह के सबाल भी उठ रहे ह अब देखने बाली बात होगी कि इस पूरे मामले पर कब तक समस्तिपूर पुलिस के द्वारा उन हर्तियारों को गिरफतार किया जाता है मुकेश कुमार न्यूजटी नेटवर्क समस्तिपूर वह स्वतंतता दिवस के दिन लोगों ने जम कर जश्न मनाया बकसर में फायर ब्रिगिट के पुलिस कर्मियों ने भी स्वतंतता दिवस का जश्न मनाया है सभी पुलिस कर्मी भोजपूरी गाने पर जम कर नासते जूमते नज़र आए पुलिस कर्मियों के डांस का वीडियो शूशन मेडिया पर वारल हो गया है हाला कि निउस दीटिन इस वीडियो के पुष्टी नहीं करता है खबर गया से जहां चंदौती में बहुतिड़े पार्टी में फारिंग का वीडियो सामने आया है बड़े बॉई ने फारिंग का वीडियो बनाकर अपने शूशन मेडिया पर डाला जिसके बाद वो काफी तीजी से वारल हो गया वीडियो में देखा जा सकता है कि देर रात की एक काट्टी के बाद युवक अपने दोस्तों के साथ हवाई फारिंग कर रहा है शूशन मेडिया पर ये वीडियो बड़े तीजी से वारल हुआ नियोज जेटिनस वारल वीडियो की पुष्टी नहीं करता है